उन्होंने बीजेपी जाइन करने का निन्न लिया है, ट्रीज तारीक जाइन होगा, जब तको रिजाइन नहीं देते हैं, तब तको एक माननिय मंत्री भी है, और साथ में सब जानते हैं कि ओए एक फॉर्मर छिप मिनिस्टर अब जारखन भी है, पेसियल ब्रांच जारखन प पीसे में SB लगा देता हूं कि उनका मुव्मेन ट्रैक किजिए, आप लोग समझ सकता है कि यह कितना एक बूरा और कितना एक निगेटिव परंपरा है, बहुत दीन से सामफाई सुरेंजी को ट्रैक करने के लिए हमें जिम्मेदारी मिला, स्वाधिन भारत में यह कभी नही हुआ है, मेरा भी संदे है कि साइद उनका फोन भी टैब हुआ हुआ होगा, आप लोग सब को मालूम है कि जार्खन का मंत्री सभा में आज भी सी सामफाई सुरेंजी मंत्री है, उन्होंने बीजेपी जाइन करने का निन्न लिया है, ट्रीज तारीक जाइन होगा, जब तक को रिजाइन नहीं देते हैं, तक तक एक माननिय मंत्री भी है, और साथ में सब जानते हैं कि ओ एक फॉर्मर छिट मिनिस्टर अब जार्खन भी है, तो पहले सामफाई सुरेंजी डेली गिये थे, आज से एक सब्ता पहले, और उन्होंने डेली में तीन दिन बिटाया था, फिर दोबारा सब्वीस तारिको क्यालकाता होते हुए ओ डेली गिये थे, तो दोनों बार जब डेली गिये थे, ओ दोनों बार ताज होटेल में रुखे थे, दोनों बार, उनका साथ जो अपना सरकारी पीए भी है, पीएस भी है, और धिकारी गुप में ही ओ ताज होटेल में रुके थे लेकिन काल पटासला कि दोनों बार जो ओ डेली गिये थे दोनों बार उसको जारखान का एजबी उनको फॉलू किये थे स्पेशियल ब्रांच जारखान पुलीस उनको फॉलू किये थे एक मंत्री जैसे मैं आज सीएम हूँ अगर केशब महंत्र जी का पीसे में एजबी लगा देता हूँ कि उनका मुम्मेंट ट्रेक किजिए आप लोग समझ सकता है कि ये कितना एक बूरा और कितना एक निगेटिव परंपरा है तो काल इविनिंग ये दोनों एजबी का एजन को लोगों ने पकरा होटेल में ही जब दोनों फोटो खीश रहे थे तो दोनों को समफाई सुरेंजी का जो साथी थे दोनों लोगों ने पकरा और डेली पुलिस को हेंड़ भर किया जब डेली पुलिस को हेंड़ भर किया साथ में समफाई सुरेंजी ने एफायर भी डाला कि ये डो बैक्ती है हमारा फोटो भी ले रहा है और क्यालकटा से भी हमारा साथ ही फ्लाइट में आये और हमारा होटेल का ही नस्दिक रूम उन्हों ने बूख किये और हमारा संदे हो रहा है ये क्या है फिर ये दोनों बैक्टि को डेली पुलिस ने लेके गिया ताज होटेल से फिर पता सला ये दोनों डेया जारखान पुलिस का special ब्रांच का साब इंस्पेक्टर्स है दोनों जर्खान पुलिस का साव इंस्पेक्टर है। दोनों पुलिस ने ये बटाया कि हमने बहुत दीन से सामफाई सुरेंजी को ट्रेक करने के लिए हमें जिम्मेदरी मिला था। बुले वो जब भी दिल्ली आते हैं तब भी हम लुग आते हूं और जहां में भी जार्खान में भी जाते हैं हम लुग फॉलू करता हूं। फिर ये पूसा गिया कि आपको ये जिम्मेदरी किसने लगाया। ये नाम बताया जो कि आईजी प्रभात कुमर जो वहां का स्पेशल ब्रांच का ADGP है उन्होंने ये दोनों लोगों को जिम्मेदरी लगाया था। ये दोनों ब्यक्ति का नाम में नहीं लेना साहूंगा। दोनों का फोटोग्राफ भी है मेरा पास, दोनों नाम भी है। लेकिन सायद ओलोग बाकी काम भी करता है तो उनका जो काभार है उनको एक्सपोज कर देना मेरे लिए सही नहीं है। लेकिन नाम भी मेरा पास है, दोनों सहरा भी मेरा पास है। किसले होटेल से ही ओलोगों ने लोगों को पकरा था। तो ये स्वाधिन भारत में ये कभी नहीं हुआ है कि एक चिप मिनिस्टर और केबिनेट कॉलिक का उपर। जैसे आज अगर मैं मेरा ही केबिनेट मंत्री जी का उपर में SB लगा देता हूं। या मोडी जी अपना ही केबिनेट मिनिस्टर का पीसे लगा देते हैं अफिसर्स की कहां जाते हैं कैसा जाते हैं ट्रैक करो एक साथ ट्रेवल करो। होटेल का साथ में ही रोहो जो भी मिलने आते हैं उनका फोटो खिसो उनका फोटो भेजो तो ये एक बहुत बड़ा इशु है प्राइवेसी को पूरा खटम कर देना और ये आज भी डेली पुलिस का कस्तोडी में ही दोनों अफिसर है आगे जाके डेली पुलिस क्या करेगा नहीं करेगा वो डेली पुलिस ही जानते हैं लेकिन जो हुए है ये सानेककपुरी का डी सीपी को हम लोग उन्हें कॉंप्लेंट दिये थे सानेककपुरी ठाना में है ये दोनों बैक्ति तो ये स्वाधिन भारत में ऐसा कभी नहीं हुए कि एक आपका कॉलीग है कलिक का साथ अपने अपना स्पेशियल ब्रांच को ड्यूटी लगा है मेरा अभी संदे है कि साइद उनका फोन भी टेप हुआ हुआ होगा जब दो अधिकरी को आप डिप्लॉई किया है फाइट स्थार होटेल में एक साथ रूखने के लिए आपने फंडिंग किये है फ्लाइट में एक साथ आने के लिए फंडिंग किये है तो अब ये कितना बड़ा मामला हो सकता है आप लोग देख सकता है कॉंग्रेस और जेम ये डोनों पार्टिया जो बहुत ही संगविधान रख्षा करने का बाद हर समय बोलते है कि हम लोग संगविधान को रख्षा करने वाला है क्या लोगों का प्राइवेसी को ऐसे आक्रामन करना क्या ये भारत का संगविधान इजाज़त देते है कि संफाई सोरेंजी क्या कोई नक्साल है क्या संफाई सोरेंजी कोई extremist है आप तो बोल सकते हैं आप कोई भी सिविलाइस कांट्री में ऐसा एस्पैनोज होई नहीं सकता है तो ये मामल एक आदिवासी नेता है और ये मामला आज आप सानेकवपुरी पुलिस्टेशन में आप लोग जाके कॉन्फर्म कर सकते हैं काल साम को हमारा मतलब उनका साथ जो लोग थे और लोगों ने उनको ठाना में हैं नवर किया और एक बहुत बरी बाद है जब ये दोनों बेक्टी थे होटेल में जब स्पेशियल व्रांज का दोनों पुलिस ओफिसर थे वो समय एक महिला का भी उनका रूम में आगमन हुआ जब ये दोनों पुलिस ओफिसर रहा दोनों पुलिस ओफिसर को कुछ समय एक महिलाओ का साथ भी देखा गिया तो ये हो सकता है कोई ट्रैपिंग का भी कुछ सायच की स्कीम कुछ बना हुआ था हम बोल नहीं सकता हूँ बड़ ये लोगों ने बटाया कि और वो लोगों ने भी अद्मिट किया कि हाँ महिला आये थे हमने बहुत ज़्यादा तैकिकत करना हमारा काम नहीं है इसलिए हमने तैकिकत नहीं किया लेकिन महिला आप किसी को आप ट्रैक कर रहा है दो पोलीस अफिसर किसी का आपलोग फॉलो कर रहा है आप ओफीचल ड्यूटी में है फिर महिला आपका रूम में आगमन सेम फ्लोर में जहां संफाई सुरेंजी भी है तो ये भी एक बहुत गंभीर मामला है और ये डोनों पुलिस ओफिसर ने ये भी बोला है कि हमको संविधानिक पत में बैठे हुआ बैक्ती भी हमको मिले और हमको स्पेशियल ये ताक्स दिया मैं नाम नहीं लेना साता हूँ लेकिन संफाई सुरेंजी को फॉलो करने के लिए ताक्स मुझे संविधानिक पत में बैठे हुआ बैक्ती से ही हम लोगों को मिला था तो ये एक बहुत बड़ा मामला है मैं साहूंगा कि इसका बारे में अक्सा से इंक्वारी हो या क्या फॉलूआ भी था फॉलू करना ही था कि संफाई सुरेंजी का फोन बगड़ा में भी ट्रैक में है टैपिंग में है सारा मामला एक जास का बिश्वय है त्रिस तारीक में भी जारखान जाओंगा दोबारा ये मसला हम लोग राज्यपल महुदर से मील के हम लोग बताओंगा लेकिन फिलहाल में ये बात आपको बताना साता हूं कि कोई कॉंग्रेस पार्टी जेमें पार्टी कोई संग्विधान का रेक्षक नहीं है राइक तो लाइफ आर्टीकल 21 संग्विधान का फंडामेंटल राइज कि इंडिविजियल का प्राइवेसी को अब हनन नहीं कर सकते हैं लेकिन आज कॉंग्रेस और जेमें सिधा सिधा लोगों का प्राइवेसी को भी इंवेड कर रहा है और वन ही बिकम्स ए सिधियर अदिवासी लीडर वर्मर्चिप मिनिस्टर अज जो हम बात कराऊं